प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे दो स्टॉक्स की, Gammon Infrastructure और Big Bloc Construction कंपनी। दोनों स्टॉक में भारी गिरावट आ रही है। क्या होंगे सही बाइंग लेवल अगर आपको खरीदने हैं? ये Penny Stock है तो इसलिए ध्यान रखिएगा दोस्तों, स्टॉक मार्केट में जब भी निवेश करें अपनी लिमिट के अनुसार निवेश करें और साथ ही साथ में वो पैसा लगाएं जो आपको आगे आने वाले तीन साल तक की जरूरत ना पड़े। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं खबर का। सबसे पहले अगर हम बात, बात करते हैं, यहां पर सीधे वेबसाइट पर चलते हैं कि क्या होता है। Big Bloc Construction कंपनी के पास कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं जो कि उनके पास में लग्जरियस लाइफस्टाइल के building, commercial as well as personal block बनाते हैं। अब देखिए इनका जो नेक्स्ट ब्लॉक है वो एक कंक्रीट ब्लॉक है जो कि लाइट वेट मटेरियल है और इसके साथ में ये फायर रेजिस्टेंस भी है। तो जो नॉर्मल ब्रिक यूज होती थी उससे थोड़ा सा एफिशिएंटली काम करता है और आगे जैसे जैसे इसमें काम चलेगा तो ये और तेजी से इसकी डिमांड बढ़ेगी यहां पर आगे आने वाले समय में। तो ये एक बहुत बढ़िया है कॉस्ट सेविंग के लिए, इलेक्ट्रिक Infrastructure में लेस ब्रेकेज लगती है और साथ ही साथ में प्लास्टर सेविंग भी इसमें ज्यादा होती है। तो इस हिसाब से ये एक बढ़िया आपके लिए प्रपोजिशन अगर आप घर बना रहे हैं। अब जो इनके प्रोजेक्ट है, देखिए लार्सन एंड ट्यूब्रो का इनके पास काम है, रेजेंसी तीतावाला में इनका काम है, असनगांव में रॉयल अर्बन सिटी है उस पर काम चल रहा है, रिलायबल सिटी में इनका, एरोली में इनका काम चल रहा है। तो अलग-अलग लोकेशन पर इन्होंने अपने प्रोजेक्ट चलाए हुए हैं जिसके हिसाब से ये एक बढ़िया प्रपोजिशन बनती है। अब अगर इसकी मार्केट कैप की दृष्टि से देखा जाए तो मार्केट कैप की दृष्टि से महज 159 करोड़ की कंपनी है जो कि एक बहुत छोटी कंपनी है। आपको इस बात का समझना है कि जब आप छोटी कंपनी में निवेश करेंगे तो आपको उस कंपनी में इतना ज्यादा पैसा नहीं लगाना है। मैक्सिमम 2% हमारे चैनल का रूल है अगर आप Penny Stock में निवेश कर रहे हैं। अगर नॉर्मल स्टॉक है तो अप टू 5% हम अलाउ करते हैं, बट यहां पर अगर आप कभी निवेश करें इसमें तो 2% से ज्यादा कभी निवेश मत कीजिएगा। अब अगर हम इसके साथ में बात करें कि क्या इसकी आगे की प्रक्रिया होनी चाहिए, तो देखिए इसकी अगर आप बैलेंस शीट के हिसाब से भी देखेंगे तो इनकम रिलेटिवली पहले दो क्वार्टर में काफी गिर चुकी थी, 2 करोड़ और 9 करोड़ की कंपनी की अर्निंग थी, बट अब ये प्री कोविड लेवल के बराबर आ चुकी है, 21 करोड़ की इसकी अर्निंग हो चुकी है यहां पर। और यही चीज अगर आप सेल्स की दृष्टि से देखें तो नेट प्रॉफिटेबिलिटी जो है अभी भी इसकी नेगेटिव ही चल रही है, दो क्वार्टर में इसका नेगेटिव लॉस बना है यहां पर। तो ये आपको समझने वाली बात है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर के पास 70%, पब्लिक आप और हमारे जैसे लोगों के पास 29% की होल्डिंग है। तो थोड़ा सावधान होने की जरूरत है इसमें, ना एफआईआई के पास होल्डिंग है ना डीआईआई के पास होल्डिंग है। अब देखिए अगर भाव का बात करें तो कंटिन्यूअसली अपर सर्किट चला था 90 रुपए से लेकर 176 तक, उसके बाद में कंटिन्यूअस डाउन सर्किट चला था, कोई वॉल्यूम नहीं था। ये समझिए ये बहुत बड़ा मैनिपुलेशन होता है स्टॉक मार्केट में, इसको थोड़ा सा आपको अवॉइड करना है। जब आप देख रहे हैं यहां पर एवरेज वॉल्यूम 10,000 के आसपास है और एकदम पिछले 5 दिनों से कंटिन्यूअसली 10 दिनों से अपर सर्किट चले जा रहा है। यहां पर खरीदे नहीं, यहां पर बेचें। जो आपने मान लिया हुआ है उसको बेचना होता है यहां पर ऐसे में। उसके बाद देखिए नीचे गिरा और यहां से फिर थोड़ा इसने अब मोमेंटम के साथ अप किया है। ये फिर से वही है, जो एक हिंदी में कहावत है, दूध का जला हुआ छाछ को भी फूक फूक के पीता है, ये एक्सपीरियंस से ही मिलती है आपको बातें। ये क्लियर कट लिख रहा है, यहां पर फ्रॉड चल रहा है, ऑपरेटर गेम चल रहा है। थोड़ा सा सावधान रहिए दोस्तों, पैसा इतना आसानी से नहीं बनता है। आपको देखिए 112 का लेवल है। अब एक बार अगर इसने ये यहां पर 85 का लेवल तोड़ा तो फिर ये और भी नीचे जा सकता है। तो don't try to catch the falling knife, ये हमेशा ध्यान रखिए। इस स्टॉक में वॉल्यूम तभी आता है जब ऑपरेटर गेम खेलते हैं। अगर हम बात करें यहां पर सेंसेक्स की, तो सेंसेक्स ने आज काफी पॉजिटिव मोमेंटम खोला था। देखिए 50,500 के आसपास से बंद था कल, और ये यहां पर आज खुला 50,700 के आसपास, और जो हाई बनाया इसने पचास हजार, इक्यावन हजार के आसपास एक रेजिस्टेंस की तरह से फील हो रहा है। यहां से नीचे आया, फिर एक अटेम्प्ट किया, वो फेल हुआ, उसके बाद नीचे आया 50,400 और अभी 50,500 के आसपास ये चल रहा है यहां पर। तो इसके हिसाब से ये थोड़ा सा अभी हो सकता है मार्केट, इंटरनेशनल मार्केट के प्रेशर की वजह से थोड़ा सा कम रिजल्ट रहे इसका। इन्वेस्टमेंट रूल का ध्यान रखिए, अगर आप किसी मिड कैप में निवेश करें तो फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना। Please consult financial adviser. अब चलकर हम बात करते हैं यहां पर Gammon Infrastructure की। इसका भी एक ऑफिशियल न्यूज है, उसके बारे में धमाका क्या हो रहा है और बताएंगे। देखिए अगर इनके प्रोजेक्ट को देखें तो इनके पास आंध्रा में एक्सप्रेसवे में प्रोजेक्ट है, कोची में प्रोजेक्ट है, गोरखपुर में, हरियाणा में, इनके पास मुंबई में है, पंजाब में है, सिक्किम, तो वाइजैग, तो इनके पास में काफी सारे प्रोजेक्ट हैं जो हाई लेवल पर इनका काम चलता है। और ये विशाखापट्टनम में जो इनका वाइजैग में जो प्रोजेक्ट है वो भी इसके साथ में बहुत बड़े लेवल पर इन्होंने काम किया है। तो उस हिसाब से Infrastructure कंपनीज के हिसाब से छोटी कंपनी है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट कैप की दृष्टि से ये और भी छोटी है, केवल 80 करोड़ की कंपनी है मार्केट कैप इसकी। तो थोड़ा सा सावधान इसमें और भी ज्यादा रहना है। अगर आपके पास कोई इनसाइड इंफॉर्मेशन है ठीक है, आप खरीद सकते हैं, बट अगर आप खरीदना भी चाहते हैं तो हमारी सलाह यही रहेगी 2% से ज्यादा मत खरीदिए, और जहां हम लेवल सपोर्ट बताएंगे वहां पर आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। अब छोटी कंपनी होने की वजह से इसमें रेवेन्यू भी रिलेटिवली उतना ही कम है और प्रॉफिटेबिलिटी भी इतनी ज्यादा नहीं है, ये बात आपको समझनी है। देखिए कंसिस्टेंटली लॉस बना रही है 62 करोड़ का, 67 करोड़ का, 66 करोड़ का, तो इस हिसाब से ये लॉस मेकिंग यूनिट है। यहां पर आपको थोड़ा सावधान होना है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में इंटरेस्टिंग, डीआईआई के पास 17% होल्डिंग है, प्रमोटर के पास महज 20% होल्डिंग, पलटी का पब्लिक जो आप और हम जैसे लोग हैं उनके पास में 61% की होल्डिंग है। ये कोई अच्छी बात नहीं है। और यहां पर प्रमोटर ने 100% शेयर्स को प्लेज किया हुआ है, तो ये एक क्लियर इंडिकेशन है जब इस तरह का भाव गिरेगा तो ये नीचे के गिरते लेवल पर पहुंचेगा। यहां पर हो सकता है कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन फेज चलता रहे इसका, और इंटरनेशनल मार्केट के प्रेशर होने की वजह से ऐसे स्टॉक में ज्यादा गिरावट आती है। देखिए अगर सपोर्ट की बात करनी है तो पचपन रुपए का एक अच्छा सपोर्ट माना जा सकता है यहां पर। अगर किसी वजह से पचपन रुपए टूटता है तो अगला सपोर्ट इसका 25 पैसे के आसपास रहेगा। तो आप इन दोनों लेवल पर अगर आपको ये खरीदना भी है तो इन दोनों लेवल पर ही खरीदिए, एक परसेंट ऊपर पचास पचपन के आसपास, एक परसेंट पच्चीस से तीस पैसे के आसपास आप इसमें अपना टोटल इन्वेस्टमेंट का पोर्टफोलियो ऐड कर सकते हैं। ये थोड़ा सा आपको सतर्क करने की बात है, हमारी यहाँ पर प्रयास है एक जनता को जागरूक करने का। रिटेल निवेशक यहाँ पर बहुत ज्यादा फंस जाते हैं इस तरह से। अगर आप हमारा व्यू देखें तो हमारा व्यू इसमें बुलिश नहीं है दोनों स्टॉक में, और इसलिए हम आपको सलाह नहीं करेंगे कि आप बाई कीजिए और होल्ड रखिए। अगर आपका प्रॉफिट बन जाता है इसमें तो आपको इससे एग्जिट करना होगा अप्रोप्रिएट टाइम पर, बहुत जल्दी अपना प्रिंसिपल निकालिए, प्रॉफिट को आप रहने दीजिए, आपकी मर्जी है। फिर उसके बाद में अगर आप हमारे साथ ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो हमें मेल ड्रॉप कीजिए, फ्यूचर Option Trading की वर्कशॉप ज्वाइन कीजिए, उसके बाद में आपको दो हफ्ते का हमारे साथ ट्रेडिंग करने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत।